हलो दोस्तों, बैंकिंग केरियर के ओपीसियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है, मेरा नाम उमेस यादो है दोस्तों इस वीडियो में जो आप में से स्टुडेंट, SBI, Junior Associate और RBI Assistant मेन के लिए फोकस कर रहे है और आप में से जितने सारे स्टुडेंट है जो FR Cloud का PDF पर्चेज कर लिए है बट आप में से बहुत सारे स्टुडेंट एक कोश्चन करते हैं कि सर इतना बड़ा पेज, PDF का पेज है कैसे उसको पढ़ा जाए, एक मंत का कंप्लीट करने में काफी टाइम लग जाता है दोस्तों इस सब को ध्यान में रखते हुए और मेरे रिक्वेस्ट पर FR Cloud के टीम ने आप सभी के लिए एक अच्छा चीज इंटर्यूस किया है एक पॉकेट PDF इंटर्यूस किया है जिससे आपको काफी बेनिफिट मिलेगा और आप आसानी से 35 प्लस एक स्कोर कर सकते हैं अपने एक्जाम में करेंट एफियर और बैंकिंग अवरने से स्टैटिक पार्ट में इसको हम देखेंगे कि आपको कैसे पढ़ना है इसमें आपको लाइब दिखाऊंगा आपको काफी यहां से बेनिफिट मिलेगा दोस्तो आप में से जो भी स्टूडेंट परचेज कर लिए उनके लिए काफी अच्छा है और दोस्तो आप में से जो भी स्टूडेंट नहीं परचेज किये हैं आप चाहते हो कि आपको आपको आच्छा है कि दोस्तों आपने परिशिज कर लिया होगा तो आपको इस टैप का आपको उनके तरफ से मेल आ गया होगा आप यहां पर देख सकते हो आपको करेंट एफियर 2020 पीडिएफ अब आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है आपको मैं सब दिखाता हूं कैसे पढ़ना है आपको आप पर अपरेल मंत में आ जाइए अपरेल मंत में आ जाइए यहां पर आपको चीजे में जो है उसको डिटेल में डिसकस करते हैं अब देखो अपरेल मंत में आने के बाद आपको मौन्थली पीडिएफ है मौन्थली पीडिएफ में देखो यहां पर करेंट एफियर question answer जो है उसका अब दोस्तों इसमें आप लोग जो भी student purchase कर लिए आप लोग पुछते रहाते हैं कि सर इतना पड़ा PDF है इसको कैसे पढ़ा जाए तो देखिए इसमें उन्होंने PDF जो pocket PDF है उसको introduce किया है आपको सबसे पहले क्या करना है pocket PDF पर click करना है और pocket PDF जैसे open होता है उसमें देखो आपको हम आगे बताते हैं यहां पर आपको कौन कौन से टॉपिक है इसमें आपको बताया है कि इतना सारा टॉपिक उन्होंने कभर किया है अब यहां पर देखो maximum इसका जो पेज है I think मेरे ख्याल से 60-70 पेज होगा यहां पर जाकर करके आपको जो हाइलाइट पार्ट है उसको आपको पढ़ना है हाइलाइट पार्ट कम्प्लेट करो ऐसे देखो जितने सारे इंप्वोर्टन कोशन आपको दिया हुआ है यानि आप मौन्थ का पिडिएप नहीं पढ़कर के आप पॉक्ट पिडिएप पढ़ोगे तो आप असानी से आप अपने एक्जाम में 40 प्लस भी स्कोर कर सकते हो आपने ठीक से पढ़ातो इसमें जितने सारे आपका important question है वो सब कुछ दिया हुआ है बस आपको इसको पढ़ना है आपने pocket PDF पढ़ लिया उसके बाद आपको क्या करना है आपको फिर उसके बाद banking में पढ़ना है banking finance and economic PDF आ अब तक का वो सब आपको इसमें देखने को मिलेगा थोड़ा टाइम लएगा इसको उपने में आप जैसे open हो जाएगा उसको आप एक पर देखो इहां पर open हो गया अब इसमें आपको जाना है जो banking का जो important question है इसमें दिया हुआ है अब आपको पढ़ना है सब चीज इसमे है तो दोस्तों banking finance से जितने सारी important question है आप दिया हुआ है तो आपको यह पढ़ना है उसके बाद क्या करना है आपको उसके बाद फिर क्या करना है question answer का said लगाना है आप इतना किजिए आप आराम से 40 पलस score कर सकते हैं आराम से कर सकते हैं 35 तो easily आप आराम करी सकते हैं तो मु आपको यह भी बताना चाहिए मुझे कि आपको कैसे पढ़ना चाहिए चुकि जो भी आप मेंसे जो serious student है मेरे से जुड़े हुए हैं आप सबको मैं चाहता हूं कि अच्छा से guide करूं आप अच्छे से score कर पाए अपने exam में और आपका selection 2020 के SPI junior associate में आपका हो जाए ओके दो दो थैंक यू सो मच गड़ ब्लेस यू